मनेपाल यूनिवसिटी में फाइनल येर की एक मेडिकल छात्रा, रात के करीब 11 बजकर 15 मिनट पर लाइबरेरी से अपने रूम की तरफ जा रही थी तभी एक ओटो रिक्षा उसके पास रुका और उसमें सवार दो लोगों ने उसे जबरदस्ती अंदर कीच लिया रात के लगभग 2 बजकर 55 मिनट पर छात्रा को यूनिवसिटी के गेट पर छोड़कर ये लोग फरार हो गए कोलकाता के मेडिकल कॉलेज में एक जूनियर डॉक्टर के साथ हुई दरिंदगी के खिलाफ लोग सड़कों पर है लोगों में गुस्सा है और उनकी जुबान पर बस एक ही सवाल है कि आखिर कब तक देश की बेटियों के साथ इस तरह की वीवत्स घटनाए होती रहेंगी कोलकाता की इस घटना ने 11 साल पुराने उस केस की भी यादे ताजा कर दी हैं जब रात में लाइबरेरी से युनिवरसिटी लोट रही मेडिकल की एक छात्रा के साथ गैंगरेप किया गया दरिदों ने पहले छात्रा को आटो में किडनेप किया और फिर सुनसान जगह पर ले जाकर उसकी असमत लूटी इस मामले ने पूरे देश को हिला कर रख दिया था और पुलिस ने पेट्रोल पंप से मिले महज एक सुराक के जरिये पाँच दरिंदों को उनके किये की सजा दिलाई थी वो 20 जून 2013 की मनहूस रात थी, जब करनाटक की मनिपल युनिवसिटी में पढ़ने वाली मेडिकल की छात्रा लाइब्रेरी में अपनी आनी वाली परीक्षा की तयारी कर रही थी उसने घड़ी की तरफ देखा तो 11 बजे चुके थे, अपनी किताबों को समेट कर वो पैदल ही लाइब्रेरी से कैंपस में अपने रूम की तरफ चल पड़ी हलकी बूंदा बांदी के बीच अभी वो कुछ कदम ही चली होगी कि पीछे से तेजी से एक आटो आया और उसके पास आकर रुख गया छात्रा कुछ समझ पाती, उससे पहले ही आटो के अंदर से दो लोग उत्रे और उसे जबरन अंदर खीच लिया यूनिवर्सिटी के गेट पर तैनाथ सिक्योरिटी गार्ड ने ये देखा तो वो बचाने के लिए दोड़ा लेकिन तब तक आटो मौके से जा चुका था छात्रा का पस और छाता सड़क पर गिरे पड़े थे एक रिपोर्ट के मुताबिक सिक्योरिटी गार्ड ने तुरंत पुलिस को फोन मिलाया और कुछ देर बाद ही पास के थाने में तैनाथ इंस्पेक्टर सदानन्द तिपनावर मौके पर पहुँच गए सदानन्द ने छात्रा की रूममेट को अपना नमबर दिया और अपने थाने की टीम को उसकी तलाश में लगा दिया पुलिस के लिए एक-एक मिनट भारी था करीब चार घंटे बाद लगभग तीन बजे इंस्पेक्टर सदानन्द के मोबाइल पर रूममेट का फोन आया उसने बताया कि छात्रा वापस लोट आए है हाला कि उसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब है छात्रा ने अपनी पूरी आपबीती रूममेट को बताई उसके साथ तीन लोगों ने एक सुनसान जगह पर ले जाकर बलातकार किया था दो आरोपी बीच रास्ते में ही उतर गए जबकी एक ने उसे वापस युनिवसिटी के गेट के पास छोड़ दिया अगले दिन आग की तरह ये खबर फैल गई और इस घटना ने पूरे देश को हिला कर रख दिया दिल्ली में निर्भया कांट का मामला अभी भी लोगों के जहन में था और ऐसे में एक और घटना ने पुलिस पर दबाव बढ़ा दिया दरिंदों को पकड़ने के लिए पुलिस ने पूरी ताकत जोग दी इंस्पेक्टर सदानंद और उनके सीनियर ओफिसर अगले चार दिनों तक बिना सोये इस केस की जाच में लगे रहे पीडिता से पूछताच के आधार पर संदिग्दों के स्कैच बनवा कर जारी किये गए करीब 150 पुलिस वालों की टीम इस केस पर काम कर रही थी पुलिस के पास सुराक के नाम पर केवल इतनी ही जानकारी थी कि मेडिकल चात्रा को आटो रिक्षा में किड्नेप किया गया था लेकिन किसी भी CCTV में उसका नंबर ट्रेस नहीं हो पाया अब पुलिस ने पूरे जिले के आटो रिक्षा ड्राइवरों को पूछताच के लिए बुलाया करीब 12,000 ड्राइवरों को स्कैन किया गया लेकिन कुछ पता नहीं चल पाया इसी बीच पुलिस को खबर मिली की योगिश नाम का एक ओटो रिक्षा ड्राइवर पुलिस के सामने पेश नहीं हुआ है पुलिस ने तुरंट उसकी तलाश शुरू की लेकिन वो शहर छोड़ कर जा चुका था मामले में पहला संदीगध अब पुलिस को मिल चुका था पुलिस ने अब आसपास के इलाके को खंगालना शुरू किया तो पता चला कि जिस जगह से छात्रा को किड्नेप किया गया उसके पास एक पेट्रो पंप है पेट्रोल पंप के CCTV फुटेज की जाच की गई तो पुलिस को इस मामले में एहम सुराग मिल गया CCTV में नजर आया कि घटना से कुछ मिनट पहले ही योगिश और उसके दो साथी हरिप्रसाद और आनन्द पेट्रोल पंप पर गये थे उस रात इन लोगों ने करीब 11 बजे आटो रिक्षा में 100 रुप्य का इंधन भरवाया था पुलिस ने अब तेजी के साथ इन तीनों की तलाश शुरू की लेकिन तभी अधिकारियों के सामने एक और चुनोती खड़ी हो गई योगिश की तलाश में जुटे इंस्पेक्टर सदानन्द के मोबाइल पर एक दिन उसका फोन आया और उसने कहा कि पुलिस उसे नहीं पकड़ पाएगी क्योंकि इससे पहले ही वो अपनी जान दे देगा पुलिस को दूसरे आरोपी आनन्द के बारे में भी ऐसी ही सूचना मिली अब पुलिस के सामने आरोपियों को पकड़ने और इन्हें अपनी जान देने से रोकने की चुनोती थी पुलिस ने योगिश के नमबा को ट्रेस कर उसे पकड़ लिया जिस समय उसे गिरफतार किया गया वो अपनी जान देने की कोशिश में था इसके बाद आनन्द और हरिप्रसाद को भी गिरफ्तार कर लिया गया। केस की तफतीश में पुलिस को पता चला कि दो अन्य आरोपियों योगिश के भाई बालचंद्र और हरिप्रसाद के भाई हरिंद्र पुजारी ने सबूट नश्ट करने की कोशिश की थी। ये दोनों भी जल्द ही पुलिस की गिरफ्त में आ गए। मामला कोर्ट में चला और 15 अक्टूबर 2015 को उर्दुपी जिले की अदालत ने सभी पांच आरोपियों को दोशी ठहराया। कोर्ट ने योगीश, हरिप्रसाद और आनंद को आजीवन कारावास और एक लाख रुपे के जुर्माने की सजा सुनाए। बालचंद्र और पुजारी को तीन साल की सजा सुनाए गई। इस मामले में पीडित मेडिकल छात्रा को मीडिया से बचाने के लिए पुलिस ने एक अनोखा तरीका भी अपनाया था। पुलिस टीम ने छात्रा को बिना किसी मुश्किल के कोर्ट लाने के लिए एक नकली पीडिता का सहारा लिया। मीडिया को चक्मा देने के लिए पहले बुर्का पहनी एक दूसरी महिला को कोर्ट लाया गया। जब मीडिया के कैमरे चुपचा पीछे के दर्वाजे से कोर्ट में लाया गया। मिडिया को इस बात की भानक तक नहीं लगी कि असली पीडिता पीछे के दर्वाजे से कोर्ट रूम में आ चुकी है। पीडित करना है ताकि भविश्य में ऐसी घटनाओं पर अनकुष लगाया जा सके।